ये दो चीज़ करके रखो आपका इंजन। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल और एक न्यू वीडियो में आपको स्वागत करता हूँ। तो मैं फिर आज आ गया हूँ एक हंटर का ऊपर या फिर पूरा royal enfield के बाइक का ऊपर। ये जो इशू है बहुत सारे लोगों को फेस करना पड़ता है। वो इशू को सॉल्व कैसे करे, या तो वो इशू आगे जाकर आपके लिए प्रॉब्लम बन सकता है या कुछ भी, उसका पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। वो इशू है royal enfield की इंजन का heating issue. और मैं ये जो आज वीडियो बना रहा हूँ ये सिर्फ हंटर का ऊपर नहीं, ये सारे कुछ आपका मीटियोर हो गया या तो क्लासिक हो गया या तो बुलेट 350 हो गया, ये सारे कुछ गड्डी का ऊपर, गड्डी का इंजन का ऊपर ये वीडियो होने वाला है। तो इस वीडियो को टिल एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना मत भूलिए। और आ-, अगर आपको ये वीडियो कुछ इन्फॉर्मेटिव ना लगे तो वीडियो को डिसलाइक करिए और मेरे को कमेंट में बताइए कि कहाँ पे मैं इसको ठीक कर सकता हूँ। चलिए वीडियो में बताता हूँ सब कुछ। तो देखिए दोस्तों, ये जो हंटर हो गया है ये एक 350 सीसी का एक इंजन है। तो ये तो इतना बड़ा इंजन होने के कारण ये तो गर्म होगा ही होगा, लेकिन इतना ज़्यादा heating issue नहीं आता है इसमें कि आप इसको हीटिंग का इशू बोल सकते हैं। लेकिन ये इशू नहीं है, ये हीटिंग देखने के लिए मिलता है लेकिन ये एक इशू नहीं है। क्यों नहीं है उसको मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, अगर मीटियोर हो गया है या तो क्लासिक हो गया, उसका जो फुटरेज होता है, ये वाला जो फुटरेज होता है ये यहाँ पे होता है। ये जो ब्रेक है ना, तो यहाँ पे होता है उनका फुटरेज, और ये ब्रेक वाला जो सिस्टम है ये यहाँ तक रहता है। तो हमारा पैर जो जाता है, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, हमारा पैर इस तरह जाता है। तो हीटिंग का जो प्रॉब्लम होता है हमको ज़्यादा देखने के लिए मिलता है उसमें, लेकिन इसमें ज़्यादा देखने के लिए नहीं मिलता है। किसमें? हंटर में। इतना ज़्यादा तो नहीं बोल सकते उसको, क्योंकि देखिए हमारा पैर तो यहाँ पे रहता है और यहाँ, यहाँ से थोड़ा थोड़ा साइलेंसर से थोड़ा थोड़ा heating issue यहाँ पे लगता है, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं लगता, इतना नहीं बोल सकते, बहुत ज़्यादा नहीं लगता, बहुत ही कम देखने के लिए मिलता है। और हम ऐसे बैठ जाएंगे तो यहाँ पे थोड़ा हीट के लिए वो जो इशू दिखेगा, लेकिन इसको बड़ा इशू नहीं बोल सकते, क्योंकि ये 350 का इंजन है तो इसमें वो जो पावर है इसमें तो थोड़ा तो Heating इशू देखने के लिए मिलेगा। अगर आप एक royalenfield की यूज़र हो या तो हंटर का यूज़र हो, ये दो चीज़ करके रखो, आपका इंजन इतना भी गर्म नहीं होगा जितना आप सोच रहे हो, उतना भी गर्म नहीं होगा। तो पहला बात तो ये हो गया, यहाँ पे एक फ्यूल जो होता है वो फ्यूल को सफिशेंट रखिए दोस्तों। इतना जो होता है, ये तो गर्म है अभी, आ, मैं अभी चला के आया हूँ, ये जो लेवल है इतना तक रखिए, इतना तक रखिए, या तो मिनिमम इतना हो गया उतना ही करके रखिए। मेरा अब तो दिख नहीं रहा है क्योंकि ये स्टैंड पे लगा हुआ है ना, इसीलिए दिख नहीं रहा है। तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान पे रखिए। और एक चीज़ ध्यान पे रखिए कि आपका जो ये royalenfield के साथ होता है, थोड़ा-थोड़ा कभी-कभार होता है, सब पे नहीं होता है, लेकिन बता देता हूँ, ये जो साइलेंसर जाता है यहाँ से हो गया, या तो यहाँ पे एक जॉइंट होता है, उस जॉइंट से थोड़ा भी लीकेज हो गया ना, तो थोड़ा भी एयर पास कर रहा है तो ये बहुत ज़्यादा हीट करने लग जाता है। तो इसी बात को ध्यान पे रखिए, आपके वो जो बाइक होता है उसमें ज़्यादा हीटिंग का इशू फेस करना नहीं पड़ेगा। तो ये दो चीज़ को ध्यान में रखिए अगर आप एक बुलेट का यूज़र हो या तो royalenfield का कोई भी बाइक का यूज़र हो आप। तो मैं बता देता हूँ दोस्तों, इतना बड़ा इंजन दिया है royalenfield ने, तो वो तो हीटिंग होगा तो होगा, वो वाइब्रेट, वो हीटिंग, वो तो पुराने यादें से। तो मैं इतना ही बताऊँगा कि जो मैंने बोला उसको थोड़ा फॉलो कीजिए, वो ऑयल को चेक कीजिए और वो लीकेज होता है कि नहीं उसको चेक कीजिए। ये सब प्रॉब्लम को सल्यूशन करके रखिए, उस प्रॉब्लम को ख़त्म करके रखिए आपका बाइक का ऊपर। वो इशू आपको बहुत ज़्यादा देखने के लिए नहीं मिलेगा। खास करके मैं बता रहा हूँ, मेरा जो हंटर है उसमें हीटिंग का इशू बिल्कुल नहीं मिलता है। मैं तो ये बोल रहा हूँ कि मेरा जो ओपिनियन है, किसी किसी को मिल रहा होगा इसीलिए तो वो कमेंट किए हैं, लेकिन हीटिंग का इशू बिल्कुल नहीं मिलता। आप एक बार आपके एक हंटर है तो आप, मैं जो सब भी पॉइंट को नोट ये किया, आपको दिखाया, तो उसको थोड़ा गौर से चेक कीजिए। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना ना भूलिए। Thank you.